Hello everyone, welcome back to my channel Kidslearningfun. बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे UKG English worksheet. सो जो भी बच्चे अभी यूकेजी क्लास में प्रमोट होकर के गए हैं एलकेजी क्लास से, तो ये वर्कशीट आपको लास्ट तक ज़रूर वॉच करनी है। इस वीडियो के अंदर हम आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे कि यूकेजी क्लास में इंग्लिश सब्जेक्ट के अंदर बच्चों को स्टार्टिंग में क्या करवाया जाता है। यूकेजी क्लास में बच्चों को कैपिटल और स्मॉल कर्सिव राइटिंग जो है वो सिखाया जाता है। तो आपको बच्चों क्लास में क्या सीखने को मिलेगा? Cursive writing. तो कर्सिव राइटिंग के अंदर ए से लेकर के जी तक जो है वो कर्सिव राइटिंग कैपिटल और स्मॉल लेटर्स सिखाए जाते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पे कैपिटल और स्मॉल कर्सिव राइटिंग जो है वो लिखी है, तो इसका स्क्रीनशॉट लेकर के आप अपने पास रख सकते हैं, जिससे आपको हेल्प मिल जाएगी। सो नेक्स्ट UKG क्लास में बच्चों को लेटर आइडेंटिफिकेशन एक बार ज़रूर करवाया जाता है, because काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो कैपिटल और स्मॉल लेटर में अभी तक कंफ्यूज रहते हैं। यहाँ पे हमने कुछ इमेजेस के थ्रू बच्चों को बताया है कि किस तरीके से उनको लेटर आइडेंटिफिकेशन करवाना है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, capital A small A, capital D small D, capital M small m। So इसी प्रकार से सारे हमने लिखे हैं। तो बच्चों को जो है इसकी हेल्प से कैपिटल और स्मॉल लेटर जो है वो अच्छे तरीके से एक साथ समझ आ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 3, जिसके अंदर बच्चों को फोनिक्स के थ्रू जो है वो लेटर्स बताए जाते हैं। तो यहाँ पे जैसे फर्स्ट साउंड विद फोनिक्स, तो यहाँ पे हमने कुछ पिक्चर्स को ड्रॉ किया है और इन पिक्चर्स में हमें बच्चों को देखना है और फिर क्या करना है, फोनिक की हेल्प से इनका जो फर्स्ट लेटर है वो हमें यहाँ पे रिकॉग्नाइज करके लिखना है। तो जैसे यहाँ पे हम देख लेते हैं हमने कौन कौन सी पिक्चर्स ड्रॉ की हैं। फर्स्ट नंबर पे हमने ड्रॉ की है एप्पल, और एप्पल में ए का फोनिक साउंड क्या होता है? ए, यानी कि ए। ये है जग, ज यानी कि जे। काइट, के, क। नेक्स्ट पिक्चर है हमारी यहाँ पे मैंगो की, और मैंगो में म, एम। ये है बैट, ब, बी। तो यहाँ पे हमने with first sound with phonics in pictures को देख करके इनका जो फर्स्ट लेटर है वो आइडेंटिफाई करके यहाँ पे लिखा है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, tick right the vowel letters A E I O U. UKG class में बच्चों को वॉवल एंड कॉन्सोनेंट समझाए जाते हैं। सो वॉवल एंड कॉन्सोनेंट से रिलेटेड भी मैंने वीडियो अपने चैनल पे पोस्ट की है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमने ए से लेकर के जी तक जो है हमारे alphabet small and capital letters लिखे हैं। बच्चों को पहले आपको बताना है कि हमारे वॉवल्स होते हैं ए, ई, आई, ओ, U। तो यहाँ पे बच्चों को सर्च करना है और जहाँ पे भी हमारे वॉवल्स हैं यानी कि कैपिटल और स्मॉल लेटर हैं वॉवल्स वाले, उन पे हमें राइट का निशान लगाना है। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले नंबर पे है हमारा ए, उसके बाद आएगा E, next I, O and last में है यू। तो ये हमारे जो है वो वॉवल्स हैं और जितने भी बाकी बचे हैं ना बच्चों, ये हमारे कहलाते हैं कॉन्सोनेंट। वॉवल और कॉन्सोनेंट की हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है, वो जब हम आर्टिकल्स पढ़ेंगे तब हमें पता चलेगा कि हमें वॉवल एंड कॉन्सोनेंट क्यों समझ में आने चाहिए। तो इसको भी आपको बहुत ही ध्यान से करना है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, circle the words that start with the vowel. इससे पहले हमने वॉवल्स पढ़े हैं, तो अगर आपको वॉवल्स अच्छे तरीके से समझ आ गए हैं तो ये क्वेश्चन आप बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। तो यहाँ पे हमें बच्चों कुछ वर्ड्स दिए गए हैं और जिन वर्ड्स का फर्स्ट लेटर वॉवल है उसको हमें क्या करना है, सर्कल करना है। तो चलिए इनको देख लेते हैं। BAT bat, B हमारा कॉन्सोनेंट है तो ये हमारा वॉवल नहीं है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा MUG mug. M जो है हमारा कॉन्सोनेंट है तो ये भी हमारा वॉवल से स्टार्ट नहीं हो रहा है। अम्ब्रेला, यहाँ पे है यू और यू क्या है बच्चों, हमारा वॉवल है तो इसको हम क्या करेंगे, सर्कल। नेक्स्ट हमारा वर्ड है OWL all. इसमें भी O हमारा जो है वो वॉवल है तो इसको हम सर्कल करेंगे। नेक्स्ट वर्ड हमें दिया गया है ANT ant यानी कि चींटी, तो A भी हमारा वॉवल है तो ये भी हमें सर्कल करना है। नेक्स्ट वर्ड है काइट, के हमारा कॉन्सोनेंट है तो इसको हमें सर्कल नहीं करना है। इसके बाद है शिप, ये भी हमारा कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा है तो ये भी हमारा वॉवल नहीं है। Next question we have, circle the words that starts with consonant. तो यहाँ पे हमें क्या करना है, कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, जो भी वर्ड्स जो है वो कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहे हैं तो उनको सर्कल करना है। BOX box, B हमारा कॉन्सोनेंट है तो हम इसको सर्कल करेंगे। CAP cap, cap में C हमारा कॉन्सोनेंट है तो ये भी हमें सर्कल करना है। इग्लू, आई आ गया बच्चों, ये हमारा वॉवल से स्टार्ट हो रहा है तो इसे हमें सर्कल नहीं करना है। SUN सन, सन में S जो है वो कॉन्सोनेंट है। एप्पल, एप्पल में A vowel है तो इसे भी नहीं करेंगे। EGG egg, egg में E vowel है तो ये भी छोड़ना पड़ेगा। MANGO mango, mango में M consonant है। और नेक्स्ट वर्ड है MAT mat, सो ये भी हमारा कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा है।
इसके बाद है हमारा question number 7, read two letter words and write in the box. तो यहाँ पे हमें एक मैंगो का पिक्चर ड्रॉ करके दिया गया है और इस मैंगो की पिक्चर के अंदर हमें कुछ लेटर्स दिए गए हैं। तो इन लेटर्स को कंबाइन करके हमें टू लेटर वर्ड्स यहाँ पे बना करके लिखने हैं और ये बहुत ही इजी और सिंपल है। तो चलिए हमें सर्च करना है और फिर उसको राइट डाउन करना है। तो चलिए हम इसको लिख लेते हैं। A M M, O F off, U N un, G O go, T O to, S O so, I T it, I N in, I F if. तो ये हमारे टू लेटर्स वर्ड जो है वो हमने यहाँ से देख करके बनाए हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है write three letter words with the help of vowels. तो यहाँ पे हमें जो वर्ड्स दिए गए हैं वो ब्लैंक हैं, यानी कि वन वन लेटर उसमें से मिसिंग है। तो हमें यहाँ पे वॉवल की हेल्प से उन वर्ड्स को कंप्लीट करना है। और वॉवल कौन से होते हैं बच्चों? हमारे वॉवल होते हैं A E I O U। तो चलिए इनको हम कंप्लीट करेंगे। B A B A T bat, S U S U N sun, E G G egg, F A T fat, K I T E kite, C A N can. यहाँ पे हमें अपने आप से थ्री लेटर वर्ड जो है वो बनाने हैं with the help of vowels. तो चलिए इनको भी करेंगे। T A N tan, I G L O O igloo, E G G egg. उसके बाद हम लिखेंगे एग, तो हमने यहाँ पे भी लिखा है, चलो कोई बात नहीं, नेक्स्ट वर्ड लिखते हैं। उसके बाद हम बनाएंगे B U N bun, P I N pin, M A N man. So यहाँ पे हमने वॉवल्स की हेल्प से थ्री लेटर वर्ड और फोर लेटर वर्ड जो है वो कंप्लीट करके लिख लिए हैं। सो लास्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, make words with the help of given words. यहाँ पे हमें टू लेटर वर्ड्स दिए गए हैं और इनकी हेल्प से हमें यहाँ पे वर्ड्स को बना करके लिखना है। तो यहाँ पे है एन, सो हम सबसे पहले लिखेंगे B A N ban, C A N can और T A N tan. यहाँ पे दिया गया है ए टी एट, तो इसके लिए हम लिखेंगे B A T bat, CAT cat and MAT mat. तो ये वर्कशीट आप लोगों को कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप लोग मुझे कोई मैसेज करना चाहते हैं तो प्लीज़ आप मेरी कम्युनिटी बॉक्स में जाकर के वहाँ पे वीडियोस जो है मैं पोस्ट करती हूँ, उसके नीचे जो कमेंट बॉक्स है वो ओपन है, तो वहाँ जाके आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। सो आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल Kidslearningfun को सब्सक्राइब कीजिएगा। यूकेजी से रिलेटेड सभी सब्जेक्ट की वर्कशीट एंड सिलेबस को चेक करने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर के यूकेजी को सेलेक्ट कीजिए, वहां पे आपको सभी सिलेबस एंड वीडियोस मिल जाएंगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.